हेलो स्टुडेंट्स आज प्लास फॉर्थ में हम पाठेक पढ़ाएंगे जिसका सिर्षक है गांधी जी की हिंसा बच्चों आप जानते हैं महात्मा गांधी अहिंसा के पुजारी थे इनका ये सिध्धान्द था कि हमें किसी भी सूरत में किसी को सारीरिक या मानसिक रूप से शती नहीं पहुचाना चाहिए उसकी भावनाओं को हमें ठेस नहीं पहुचाना चाहिए इनका ये सिध्धान्द था कि अगर कोई हमारे एक गाल पर एक तमाचा मारता है तो हमें तो बच्चों इस चैप्टर में महात्मा गांधी और पंडित जवाहलाल नहरु जोकी भारत के प्रधम प्रधान मंत्री थे उनकी मुलाकात के दौरान एक छोटी सी घटना से ये सम्बंधित है देखिए इसकविता में क्या है एक बार की बात गए जब गांधी के पास जवाहरलाल घड़ी थी रात की पुटिया के कोने में नन्हा दीप था अंधियारे में दिखी न लाठी पंडित जी को गांधी जी के पाथ और पास उनके पहुँचे इस तोरा में वे बेचारी लाठी से टकरा गए बहुत नहीं लेकिन थोड़े लड़कडा कर कुछ गुसे में आए कुछ घबरा ले थोड़े कुछ जला कर बोले आप तो प्रेम हिंसा के हामी हैं फिर भला पांच हाथ का इतना मोटा लठ्टिया रहता है किस लिए बगल में डला देखिए क्या हुआ करा कि एक बार की बात है गांधी जी के पास पंडित जवाल लाल नहरू पहुँचे गए और वो समय था रात का रात का समय होने के कारण चारो तरफ अंधेरा था और महात्मा गांधी जी चुकि सादगी के पुजारी थे उनका यह सिध्धान्त था सादा जीवन उच्छ विचार तो उनके कुटिया में एक छोटा सा दीपक जल रहा था उसके मध्यम रोसनी थी और ट्रकास बहुत ज्यादा नहीं था किसी बस् अस्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती थी अब देखिए कि इतना अधेरा था कि उस अंधेरे में गांधी जी के हाथ की जो लाठी थी उसको जवाहरलाल नहरू नहीं देख पाए और हुआ क्या कि कर आया कि पास पहूचे पास उनके पहूचे इस तोरा में तोरा में इस पहुता जलदी तो जब कर रहेए कि वह जो महात्मा गांधी जी के हाथ की जो लाठी थी उसको उसको जोवाहलाल नहरू नहीं डिया उन्हेरे मुन्हे उनके पास पहुंचे और जब वो पहुंचे तो वे बेचारे लाठी से टक्रागे चुकि लाठी उनको दिखी नहीं और लाठी से वो टक्रा गए करब बहुत नहीं लेकिन थोड़े लड़कडा कर कुछ गुस्से में आये कुछ घबरागे गाने का मतलब जब वो टक्राए तो वो मतलब टक्राना करा टक्राने के कारण वो लड़कडा गए या बहुत ज्यादा चोड़ तो उनको नहीं आई लेकिन कुछ जरूर लड़कडा गए और लड़कडाने के बाद जब आदमी देखिए उसको चोड़ लगती है या थोड़ बहुत लड़ खड़ा जाता है या किसी के तूँ अगर कोई घटना घटती है तो उस बेति के अंदर तुरंत प्रोध आता है अपने से कोई घटना घटतीतम नहीं आता लेकिन अगर किसी से फंस करके वो गिर जाए या किसी के कारण उसको चोट लग जाए तो वो क्रोध में आ जाता है तो वही चीज इनके साथ विवे आवेस में आए तो वही कुछ गुसे में आए कुछ घबरादे लब घबराहट के साथ वो बोले कुछ घबराहट भी उनके मन के अंदर आई और करण कुछ थोड़े कुछ जला कर बोले आप तो प्रेम अहिंसा के हामी है और कुछ जला करके परेसान होकर के बोले आप तो कहते हैं कि हम अहिंसा के पुझारी है तो आपको ये लठ ले लेकर चलने के क्या जरूरत लाठी करते हैं आप टीळी तो प्रेम मुतकों हंग सब्सक्राइब करके तो कहते हैं कर बोले तो आप परेम अहिंसा के उतना मोटा लटक लिए क्या कारण आपको इसकी क्या जरूरत है अब देखिए के अब गांधी जी उनकी बात का कितना सादगी के साथ उत्तर देते हैं गांदी जी मुस्करा उठे इस क्रोध पर बोले तुम ही बताओ तुम से उधमी लड़कों की क्या आसपास मेरे कमी उन्हें ठीक रख सकूँ इसी के ध्यान से इसी के ध्यान से रखता हूँ मैं लंबी मोटी या छड़ी सुनकर हसे जवाहर बापू भी हसे दमक उठी दोनों की निर्मल हसी से अंधकार से भी भरी रात की वग तो गांदी जी तुरंट उत्तर दिये कि मुस्करा करके बोले तुम ही बताओ तुमसे उधिमी उधिमी स्वता सरारती लड़कों की क्या आसपास मेरे कमी करा क्या तुम जैसे सरारती बालकों की कमी है मेरे आसपास और यह वह सरारती बालक है अगर हमारे पास यह लट लाठी नहीं रहेगा उनको कैसे ठीक रख पाऊंगा, उनको कैसे कंट्रोल में रख पाऊंगा, तो कह रहा है, इसी इसी से वो जो रात की, जो अधेरी रात का वो समय था, वो दमक उठा माने चमक उठा, अर्था चारो तरफ उनकी कुटिया में उन दोनों की हसी बिखर गई, और इसी के साथ ये चैप्टर आपका समाप्त हो रहा है, फिर मिलेंगे, थैंक्स